Hello everyone, welcome back to our channel future study. तो BA प्रोग्राम के स्टूडेंट है सेमेस्टर फर्स्ट के जो आपके Discipline Subject है Education, इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी आंसर आपको इस वीडियो में हम बताने जा रहे हैं DU SOL NCWEB student के लिए। और ये जो आपकी क्लास 4 है, इससे पहले हमने बाकी के थर्ड क्लास करा चुके हैं, अभी तक आपने नहीं देखा तो देख लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और ये क्लास हमारी 4 है, इसमें हम आपको क्वेश्चन नंबर जो 5 एंड 6 है इस क्वेश्चन का आंसर बता रहे हैं, और बाकी के 4 क्वेश्चन का आंसर हमने इससे पहले बता चुके हैं, तो वो वीडियो को आप देख लीजिएगा। तो चलिए आपको हम आंसर बताते हैं। तो ये हमारी क्लास 4 है, इसमें आपको देखिए उपयुक्त उदाहरण के साथ शिक्षा के 3 रूपों या प्रकार की व्याख्या करनी है। तो जो शिक्षा के 3 रूप कौन-कौन से हैं, तो देखिए शिक्षा के विभिन्न रूप या प्रकार, शिक्षा की एक प्रक्रिया के रूप में और बेहतर समझ बनाने के लिए यह आवश्यक है कि हम उसके अनेक रूपों के बारे में समझें। व्यवस्था की दृष्टि से शिक्षा के 3 रूप होते हैं। तो आपको पता चल गया जो शिक्षा के प्रकार पूछे या रूप पूछे 3 प्रकार के होते हैं। तो फर्स्ट पॉइंट है औपचारिक शिक्षा, फिर आएगा निरौपचारिक शिक्षा, फिर अनौपचारिक शिक्षा। ठीक है, तो एक एक करके सबके बारे में देखते हैं। विद्यालय, महाविद्यालय और विश्वविद्यालय में औपचारिक तरीके से दी जाने वाली शिक्षा को औपचारिक शिक्षा कहते हैं। इस तरह की शिक्षा के उद्देश्य पाठ्यक्रम और शिक्षण विधियों सभी संस्था द्वारा निश्चित किए जाते हैं। ये पूर्ण रूप से योजनाबद्ध होती है तथा इसमें बहुत ही कम लचीलापन होता है। तो जो आपको पता चला जो औपचारिक शिक्षा आपको कहाँ मिलती है, तो महाविद्यालय, विश्वविद्यालय या विद्यालय में आपको ये दी जाती है और इसको कहते हैं। और इसमें ना एक उद्देश्य होता है कि आपको इस उद्देश्य के अकॉर्डिंग ये शिक्षा दी जाएगी और इसमें जो लचीलापन है बहुत ही कम होता है। औपचारिक शिक्षा में छात्रों को संस्था की समय सारणी के अनुसार ही कार्य करना होता है। इसमें छात्रों का आंकलन परीक्षा से लेकर किया जाता है तथा उसका परिणाम प्राप्त भी दिया जाता है ताकि वह शिक्षा के अगले स्तर पर पहुंच सके और इस तरह शिक्षा व्यक्ति, समाज और राष्ट्र की आवश्यकताओं को पूरा करती है। यह व्यक्ति में ज्ञान और कौशल का विकास करके उसे किसी व्यवसाय अथवा के लिए योग्य बनाती है। औपचारिक शिक्षा में धन, समय, ऊर्जा सभी अधिक खर्च करने पड़ते हैं। तो जो आपको समझ में आया कि जो औपचारिक शिक्षा क्या होती है, तो इसमें जो एक लचीलापन कम होता है और ये संस्थागत के द्वारा होता है और ये इसमें नियम कानून बनाए जाते हैं। अगर आप ये शिक्षा प्राप्त करते हैं तो उसको आपको नेक्स्ट क्लास में जाने के लिए आपको जो कहते हैं रिजल्ट वो भी प्राप्त किए जाते हैं। और इसमें समाज में और व्यक्ति का राष्ट्र की आवश्यकताओं की पूर्ति होती है। इससे जो समाज का विकास होता है और व्यक्ति जो अपने योग्यता को बनाए रखता है उसे प्राप्त करता है। और इसमें सबसे ज़्यादा जो शिक्षा में धन, समय और ऊर्जा बहुत ज़्यादा अधिक लगती है।
सेकंड पॉइंट आपका निरौपचारिक शिक्षा। निरौपचारिक शिक्षा को औपचारिक शिक्षा की तरह विश्वविद्यालय, महाविद्यालय और विश्वविद्यालय आदि की सीमा में नहीं बांधा जाता, परंतु इसके उद्देश्य पाठ्यक्रम निश्चित होते। तो इनको इन सीमा के अंदर नहीं देखा जाता, लेकिन इसका जो उद्देश्य होता है ना वो निश्चित होता है तथा इसकी योजना में भी काफ़ी लचीलापन होता है और इसमें काफ़ी लचीलापन होता है जो इसमें नहीं था। इसका मुख्य उद्देश्य शिक्षा का प्रसार तथा उसे व्यवस्थित करना होता है। निरौपचारिक शिक्षा में पाठ्यक्रम शिक्षार्थी की आवश्यकताओं को ध्यान में रखकर निश्चित किया जाता है तथा सीखने का स्थान, समय एवं शिक्षण विधियों को उन्हीं के सुविधाजनक निश्चित किया जाता है। तो इसमें यह होता है ना कि जो विद्यार्थी की रख रखाव में शिक्षा दी जाती है, उनको जो शिक्षा पसंद आती है वही दिया जाता है, उनका समय, स्थान सब कुछ निश्चित होता है। शिक्षा खुली शिक्षा, सतत शिक्षा और दो स्तर शिक्षा इसके विभिन्न रूप है। यह उन व्यक्तियों को शिक्षित करने के लिए सहायक है जो औपचारिक शिक्षा का लाभ नहीं उठा पाते। इसके द्वारा शिक्षा को निरंतर प्रदान की जा सकती है। तो जो औपचारिक शिक्षा का उपयोग नहीं उठा पाते, जिसके पास धन नहीं होगा, समय नहीं होगा, तो वो इन इस शिक्षा के अकॉर्डिंग अपनी शिक्षा प्राप्त करते हैं। जो आपका थर्ड पॉइंट है अनौपचारिक शिक्षा। वही शिक्षा जिसकी ना तो कोई निश्चित योजना होती है और ना ही कोई निश्चित उद्देश्य, पाठ्य चर्चा या शिक्षण विधियों होती है, उसके अनौपचारिक शिक्षा कहा जाता है। तो इसके अकॉर्डिंग इसमें देखो कोई भी उद्देश्य नहीं होती, कोई भी विधि नहीं होती है कि आपको कौन सी क्लास में एक विश्वविद्यालय, विद्यालय या महाविद्यालय कौन सी शिक्षा प्राप्त होगी, इसे अनौपचारिक शिक्षा कहा जाता है। यह शिक्षा आकस्मिक रूप से सदा चलती रहती है और यही मानव को सबसे ज़्यादा प्रभावित भी करती है। बच्चों की प्रथम शिक्षा अनौपचारिक तरीके से पहले घर में शुरू की हो जाती है। तो अनौपचारिक शिक्षा में आप मान के चल सकते हैं जो आपकी घर में जो शिक्षाएं प्राप्त होती है बच्चे के जन्म के बाद वो शिक्षा होती है। उसके बाद मनुष्य अपने संपर्क में आए नए नए व्यक्तियों तथा वातावरण से अनौपचारिक तरीके से कुछ ना कुछ सीखता रहता है और अपने ज्ञान में वृद्धि करता है। तो जो आपके घर में कोई मेहमान आए या वातावरण हो, जो भी उसके जरिए जो भी कुछ सीखते हैं उसकी वृद्धि करते हैं, तो अनौपचारिक शिक्षा है। व्यक्ति के आचरण एवं भाषा को उचित दिशा देने के लिए, उनके अनुभवों को व्यवस्थित करने के लिए, उन्हें उनकी रुचि और योग्यता के अनुसार किसी विशेष कार्य में प्रशिक्षित करने के लिए उनके अनुभवों को व्यवस्थित करने तथा शिक्षा के प्रसार प्रसार के लिए औपचारिक और अनौपचारिक शिक्षा का प्रबंध बहुत ही आवश्यक है। तो किसी भी शिक्षा की जो किसी भी व्यक्ति के जो योगदान होती है, उनके कार्य होते हैं, उनकी जो सुविधाजनक होती है, उन सबको करने के लिए ना एक औपचारिक अनौपचारिक दोनों शिक्षा बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं। तो यहाँ पर आपको इन तीनों में पता चल गया कि क्या था।
तो इसमें फर्स्ट में आपको ये जो विश्वविद्यालय होते हैं, महाविद्यालय के बारे में बताया गया है और इसमें भी बताया गया है उन्हीं के बारे में, लेकिन ये अपने समय और स्थान निश्चित करते हैं और इसमें लचीलापन होता है। और जो थर्ड में आपको आएगा कि जो आपके परिवार से शिक्षा प्राप्त होती है, आपके जन्म से, वातावरण से, वो सब पॉइंट आएंगे। तो जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट होने जा रहा है क्वेश्चन नंबर सिक्स, इसमें आप तीनों के बारे में जो भेद होते हैं, इसमें अंतर होते हैं ना, वो आपको बताना है इन तीनों में। तो क्या होते हैं, तो यहाँ देखिए औपचारिक शिक्षा, अनौपचारिक शिक्षा में अंतर। तो इन दोनों में आपको अंतर कैसे देखा जाएगा, तो यहाँ पर लिखा है फर्स्ट पॉइंट है औपचारिक शिक्षा एक समय सीमा होती है, परंतु अनौपचारिक शिक्षा की कोई समय सीमा नहीं होती। तो इसमें पता चला एक समय सीमा के अंदर आपको शिक्षा दी जाती है और इसमें कोई भी समय सीमा नहीं होती। सेकंड, जहां औपचारिक शिक्षा प्राप्त करने का स्रोत विद्यालय और शिक्षक होता है, वहीं अनौपचारिक शिक्षा प्राप्त करने का स्रोत समाज, परिवार, सुझाव होते हैं। तो इसमें आपको विश्वविद्यालय, महाविद्यालय द्वारा शिक्षा प्राप्त होती है और यहाँ पर आपको समाज से प्राप्त होती है, परिवार से प्राप्त होती है, अपने माता पिता से, ठीक है। थर्ड पॉइंट है औपचारिक शिक्षा विधि पूर्वक अहम पाठ्यक्रम पर आधारित होती है, वहीं अनौपचारिक शिक्षा बिना किसी विधि एवं बिना किसी पाठ्यक्रम के द्वारा प्राप्त होती है। तो इसमें आपको विश्वविद्यालय में जाके आप वहाँ बैठ के पढ़ाई करते हो, उसमें कोई विधि नियम कानून सब होते हैं और इसके अंदर ऐसा कुछ भी नहीं होता। फोर्थ पॉइंट है औपचारिक शिक्षा शिक्षण प्रदान करता है, वहीं अनौपचारिक शिक्षा किसी बाहरी व्यक्ति द्वारा दी जाती है। वह बाहरी व्यक्ति अपने अनुभव और अपने सुझाव द्वारा वह शिक्षा प्रदान करता है। और इसमें जो आपके टीचर होते हैं वो आपको प्राप्त करते हैं औपचारिक शिक्षा। और अनौपचारिक शिक्षा में जो कोई भी व्यक्ति आपको कुछ भी सिखा सकता है जो बाहर के लोग होते हैं। फिफ्थ पॉइंट है अनौपचारिक शिक्षा प्राप्ति की शुरुआत जन्म से ही शुरू हो जाती है और इसकी प्राप्ति मृत्यु तक होती रहती है, जबकि औपचारिक शिक्षा प्राप्ति के लिए बालक एक निश्चित समय से शुरू कर एक निश्चित समय में ख़त्म हो जाती है, अर्थात छात्रों को विश्वविद्यालय कार्यक्रम तक ही ही यह शिक्षा प्राप्त होती है। औपचारिक शिक्षा में आपको पता है कि आपने फर्स्ट क्लास में एडमिशन लिया, ट्वेल्थ क्लास तक आपको ये शिक्षा प्राप्त हुई, इसका समय, इसकी काल, इसकी सब कुछ निश्चित है। और लेकिन अनौपचारिक में आपने आज जन्म लिया, आपके परिवार में जो भी कुछ सिखाया जाता है आपकी मृत्यु होने तक ये सब कुछ आपको सिखाया जाएगा। तो इन दोनों में अंतर आपको समझ में आ गया। नेक्स्ट पॉइंट है इसका, यहाँ पर फाइनली क्वेश्चन का आंसर कंप्लीट होगा। टोटल फाइव पॉइंट में इसका आंसर बता दिए। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक से जरूर कीजिए। इसके बाद आपकी क्लास जो फाइव आएगी उसमें आपके यूनिट सेकंड के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी आंसर बताए जाएंगे। चाहिए तो कमेंट बॉक्स में मैसेज कीजिएगा। Thank you.